अलेकुम मैं हुदीपा and welcome to my channel study with अदीपा उमीद है कि आप सब दिल्कुल ठीख होंगे तो इसी हुपी से इसी motivation से start करते हैं environmental biology अचाँ environmental biology का हमारे book में लिखा हुआ है कि वही जिसमें उप environment की study करें और environment से related जो भी फैर तो उसकी study करें तो वह environmental biology है जिसे पहले तो इकोलोजी कहा जाता था सबसे पहले कि वही इकोलोजी क्या है? इकोलोजी study है environment की ठीके अब लिखे किसमें इंटोटिंस इकोलोजी वर्ट कराया? इकोलोजी को ग्रीक लेंग्विज में इकोलोजी का मतलब है oipos, oipos का मतलब है home, घर जहां पर आप रहे रहे हैं उसकी study आप करें वह है ecology, ecology के बारे में किसमें बताया? अर्वेश जहेखिल के टीक सिस्टी इंटोट है, चीके मैं तो पहले और अभी ecology को कहा जाता है environmental biology पहले हमें पता होना चाहिए कि environment क्या है, collective term for all conditions, all predators, land, temperature, water, soil, air and other organism constitute an environment environment, environment वह जगा है जहां पर यह सब conditions हमें affect करें, environment जो है न वह जगा है जहां पर सब conditions, environment समझे, वह है जहां पर हम रहे रहे हैं, जो हमारे surrounding में है life हमारे surrounding में affect करेंगी, मैं जहां पर रहे रही हूँ, जहां पर में बैठी हूँ, तो मेरे surrounding में, अगर life नहीं है तो उसका मुझे conditions आती है, environment in collection है, collection है condition की, external condition वह बले internal condition, so collective form of conditions is called environment, तो बैठा, collective term में यह सब conditions, जैसे life, temperature, water, swine, air और जो भी अगर, और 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 नाइसम से, यह सब मिलकर हमारा environment बनाते हैं, बैठा, समझ आ रहा है सिदे हैं निवरता, आउके है, तो आप उसके बात हमारे पास है, कि भैर हिर ताइप of environment, अब environment के भी time है, खीके अब environment का एक ऐसा टाइप, खीके बेठा, अब आप देखे, environment का एक ऐसा टाइप, जिसमें particular organisers लिभ, इंवारॉमेंट का एक ऐसा टाइब जहां पर वोई मक्सूस ऑउर्डबनाईजम रहे वो है हैपी टेट अब सब्सक्राइब करें, टैरिस्टेरियन और्डबनाईजम है वो पानी में तो नहीं रहेंगे वो जमीन पे रहेंगे और इंवारोमेंट वाली तो उल इंवारोमेंट प्रियर्ट बन जाएगा आप पर इंसान है, इंसान की स्केशिज है, तो इंसान सब जमीन पे रह रहे हैं, तो आपके हैबिटेट क्या हो जाएगी? जमीन, बाकी जो पंडिशन्स आपके सुराउंडिक है, रोशनी, गर्मी वगरा वो सब अलग है, तो इन्वारोमेंट, इन्वारोमेंट की एक ऐसी इन्वारोमेंट क्या है, जो भी कंडिशन्स है, उनकी आपके ताइम है, जिसमें कोई एक खास और्गनाइजब रहे, तो वो उसका रेपिटेर हो जाएगा, अब हर जम्दार के रहने का जो तरीका है, जो एक्टिविटीज हो रही है, जो हमारी ज़रूरत है, वो सब मिला उनके कलेक्शन, जो हम रहे मैं, एक हैविटेट मैं, सबसकर रहे, मैं रहने हो पानी, सबसकर रहे हूं थीड़ऄं ca तो पानी के अंदर, जो भी चीजे जिसमें मेरा कनेक्शन एगा। और मैं जबाहरे के पर जाएगा, अगर मैं जमीन पे रह रह रहे हो जमीन पर जो की चीज़ें है, वो मेरा मेरा कुनेक्शन के है, अब हैपीटेट क्या है, अब हम जमीन बाद रहे हैं हम घर मेरका, हैपीटेट इस प्लेक्स एंडाय दो नहां है, जहां कि काप रहते हैं, इंविरंमेंट वार किसी ही का से हो सकता है 말देशता एक पैना हेब टीप होगा अब ढदाद हखें मैं घर में रह ए रह रहे हैं को िशुक्त कॉलेकशन और हेब टेक्डट कना हा जब किसी खास जगा कर रहा हैं तो पहले पहले हैं अपर क्या असर हो रहा है यह तो आप क्या क्या चीज़े होती है तो पहले पहले मिटाएं इंटिविज्विज्विज्व अब इसके बनता हैं पहले होते हैं यह बहुत अमने डिटेल में पढ़ा है नाहित की बायोजी में, नाहित की केमेस्ट्री में हमने पढ़ा है, तो अब ही जो है ना फिर से आपको उपर परस्पता रही हूं, पहले होते हैं सब अटोमिक पार्टिकल्स, लेक्ट्रोन, प्रोट्रोन, नूट्रोन इलेक्ट्रो प्रोटरों नीट्रों नीट्रों होते हैं उसके बाद सब आटोनिक पार्टिक्ल के बाद बनता है एक अटम के बाद आपके पास घुल बनता है पिरफुर को Molecules मिलकर सेल, दिल भी कर आपका सेल बनाते हैं सेल सेल कि दिलकर Tissue, Tissue से Organ, Organ से Organ System पिर Organ System से Individual Individual का क्या मतल है? Multicellular Organism ठीक है? अब कोई एक स्पेशी हो, किसी जगह पे लो पॉपलिशन बनाते हैं हम सब इंसान एक जगा पे इक पर्थी हो रहे हैं तो हमारी क्यापल जाएगी? Population ठीक है बटा? अगर हम सब इंसान एक जगा पे तो हमारे Population बेगी Spatio, Spatio means नसल अब एक जगा पे सिर्फ words इकत्थे हो रहे हैं तो वो Population बढ़ेगी words की एक जगा पे सिर्फ words इंसान एकत्थे हो रहे हैं तो वो Population बढ़ेगी Animals की तो एक ही Spaces जब एक जगा पे इकत्थे होते हैं तो Population बढ़ती है अब एक जगा पे एक से बढ़का Spaces हैं तो वो क्या बना रहे हैं? Community Supposed करें यहां पर बैट लिए ठीक है पर हम लोहाना Community से हैं तो कहते हैं कि लोहाना Community तो Community क्या है भी उस लोहाना Community Community में क्या है कि दो या दो से बढ़कर Population साँ जाए अभी हम में बैठे हूँ यहां पर ठीक है तो मेरे साथ आपको किसी मजब में तो लोहाना हूं मेरे साथ कोई मिवार आ जाए तो भई Community क्या है जब एक से बढ़कर Population साथ होगी तो Community है अब ecosystem जब वह living के साथ non-living आ जाता है तो वह बनाता है ecosystem अभी Community बनी हम सब साथ होगा है Community में different species आती है जमेरी साथ हूं birds भी, animals भी साथ है और हमारा connection है non-living thing से हमारा connection है air से, land से, water से तो वह क्या बनाता ecosystem अब ecosystem दो होते है Terrestrial Aquatic अब दोनो ecosystem मिलाकर हमें क्या मिला है Biosphere या Ecosphere ठीक है तो पहले आपके पास individual, population, community, ecosystem, Biosphere ठीक है यह सब ecology का लिची है और उसकी बात हमने यह सब पढ़ा के Biosphere, Ecosphere तो यह था हमारा environmental biology और ecology अब आपने ने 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 definition डिसकस कररहे है जो आपके हमारे पास है मेराइट बारेशी कि येस मेरा लास नम दो रफेरेजिस करेंगे इसकी बादब मेरा एक बारा इसका सब्सक्राइब ठीके, so do it pita